Hey guys, welcome to my channel Study Made Easy, where we make your study go easy. आज का हमारा टॉपिक है prefixes, so let's get started. Prefixes की बात करें तो प्रीफिक्सेस डिराइव्ड है दो लैटिन वर्ड्स से, ठीक है? दो लैटिन वर्ड्स हैं प्री एंड फिक्स। इन दोनों से मिलकर वर्ड बना है प्रीफिक्सेस। प्री का मतलब है बिफोर, बिफोर यानी पहले, और फिक्स मीन्स अटैच, अटैच यानी जुड़ा हुआ या लगा हुआ, ठीक है? तो इस तरह प्रीफिक्सेस का मतलब क्या बनता है? ऐसी चीज़ जो पहले अटैच हुई हो, जो किसी चीज़ से पीछे लगी हो, ठीक है? प्रीफिक्सेस को हम डिफाइन कैसे करते हैं? These are the words और letters added before a unit. Prefixes ऐसे वर्ड्स या ऐसे लेटर्स होते हैं जिनको किसी यूनिट से पहले ऐड किया जाता है, ठीक है? यूनिट से पहले या किसी भी नंबर से पहले जब इनको ऐड किया जाता है तो ये उसके मीनिंग्स में एडिशन कर देते हैं, ये उसके मीनिंग में इजाफा कर देते हैं, ठीक है? प्रीफिक्सेस हम इंग्लिश में भी यूज़ करते हैं, जैसे कंफर्टेबल, अनकंफर्टेबल एक्सेट्रा, ठीक है? और अब प्रीफिक्सेस का हम फ़ायदा देखते हैं कि प्रीफिक्सेस का हम यूज़ क्या करते हैं। So prefixes are use to express very large और वेरी स्मॉल क्वांटिटी, ठीक है? बहुत लार्ज या बहुत स्मॉल क्वांटिटीज़ जो होती हैं जिनको हम इजीली हैंडल नहीं कर सकते, उनके लिए हम प्रीफिक्सेस यूज़ करते हैं, ठीक है? जिस तरह हमने पहले बात की थी कि कुछ चीज़ें होती हैं साइंटिस्ट उनको डिफाइन कर देते हैं कि ये फिक्स्ड वैल्यू है, ठीक है? उसी तरह साइंटिस्ट ने कुछ प्रीफिक्सेस को भी डिफाइन कर दिया है। ये टेबल देखते हैं जी, टेबल में हमारे पास ये सब प्रीफिक्सेस हैं, ठीक है? बात करते हैं प्रीफिक्सेस की, exa, peta, tera, giga, mega, kilo, hecto and deca, ये सब हमारे पास पॉजिटिव प्रीफिक्सेस हैं, ठीक है? इसमें जितने भी एक्सपोनेंट्स हैं वो सब पॉजिटिव वैल्यूज़ में हैं, यानी ये हमारे पास लार्ज क्वांटिटीज़ को एक्सप्रेस करेंगे, ठीक है? आपके पास प्रीफिक्सेस गिवन है, उनके सिंबल्स गिवन है और उनकी वैल्यूज़ गिवन है। ये वैल्यूज़ हैं, आपको याद करनी है, ठीक है, ताकि आपके न्यूमेरिकल्स में आपको हेल्प आउट हो सके। एग्जा को इसके अलावा हम कैपिटल ई से डिनोट करते हैं, पेटा को capital P, tera capital T, giga को कैपिटल जी से, ठीक है, इसकी वैल्यू टेन पॉइंट नाइन है। इसी तरह ये सब प्रीफिक्सेस हैं, ठीक है। ये प्रीफिक्सेस हो गए वेरी लार्ज क्वांटिटीज़ के लिए। सेकेंड हम देखते हैं तो हमारे पास आते हैं deci, centi, milli, micro, nano, pico, femto and atto. ये सब हमारे पास नेगेटिव एक्सपोनेंट्स के प्रीफिक्सेस हैं, ठीक है। नेगेटिव एक्सपोनेंट्स के हैं, इट मीन्स कि ये हमारे पास स्मॉलर क्वांटिटीज़ को एक्सप्रेस करेंगे, ठीक हो गया। इनके सिंबल्स भी देख लेते हैं जी। एक और चीज़ नोटिस करने वाली क्या है कि हमारे पास जितने भी स्मॉलर क्वांटिटीज़ को एक्सप्रेस करने वाले प्रीफिक्सेस हैं वो सब स्मॉल लेटर से इंडिकेट होते हैं, ठीक है। बट ये कोई कंपल्शन नहीं है क्योंकि पॉजिटिव एक्सपोनेंट्स वालों में भी हमारे पास स्मॉल अल्फ़ाबेट्स आते हैं सिंबल्स में, ठीक हो गया। अच्छा, अब ये एक्सप्रेस कैसे करते हैं लार्जर या स्मॉलर क्वांटिटीज़ को, एग्जाम्पल्स देख लेते हैं।
गिवन है size of atom is zero point zero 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 one metre ठीक है? ये एक बहुत बहुत छोटा नंबर है, बहुत स्मॉल क्वांटिटी है। अब इसको एक्सप्रेस करने के लिए हम प्रीफिक्सेस क्यों यूज़ करते हैं? ठीक है, या प्रीफिक्सेस इसको किस तरीके से एक्सप्रेस करेंगे? एक तो ये नंबर हो गया। अब अगर हमने इस नंबर को एक दफ़ा लिखना है तो शायद इतना इशू ना हो, मगर अगर हम एक क्वेश्चन अटैम्प्ट करें जिसमें इस क्वेश्चन को हमें बार बार हर स्टेप में लिखना है तो ऐसी पॉसिबिलिटी है कि हम ज़ीरोज़ ऐड कर देंगे या ज़ीरो इसमें से कोई एक रह ना जाए, ठीक है? अगर एक भी ज़ीरो रह गया हमारा आंसर तो गलत आएगा। इसी तरह अगर हम सेकंड वन देखते हैं तो the earth is one five zero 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 metre, ठीक है? इतने सारे ज़ीरोज़ हैं, मे बी मैंने भी शायद गलत बोले हों, इसमें मैंने कोई एक स्किप कर दिया हो, मुझे बोलने में इशू आ रहा है डेफिनेटली। अगर हम इसको बार बार रिपीटेडली लिख रहे होंगे तब हम गलती कर सकते हैं, ठीक है, चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो इस तरह के मिस्टेक्स को अवॉइड करने के लिए हम प्रीफिक्सेस यूज़ करते हैं, ठीक है। अब हमने साइंटिफिक नोटेशन की बात की थी लास्ट लेक्चर में, ठीक है, बिल्कुल उसी के अकॉर्डिंग हम क्या करेंगे, हम इसको पॉइंट को शिफ्ट कर देंगे। साइंटिफिक नोटेशन के बारे में हमने क्या पढ़ा था कि हम किसी भी जो होता है डेसिमल होता है उसको हम एक नॉन ज़ीरो नंबर के बाद शिफ्ट कर देते हैं, ठीक है। तो डेसिमल पॉइंट को अगर हम नॉन ज़ीरो नंबर इस पूरी वैल्यू में देखें तो वन हमारे पास नॉन ज़ीरो नंबर है, इट मीन्स कि डेसिमल को शिफ्ट होना है वन के बाद, ठीक है। इसको शिफ्ट अगर हमने करना होगा तो हम वन के बाद करेंगे। सेकेंड एग्जाम्पल में अगर हम देखते हैं तो हमें डेसिमल को शिफ्ट कहाँ करेंगे हम, वन के बाद। वन के बाद क्यों करेंगे, फाइव के बाद क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि अगर हम फाइव की बात करते हैं तो वो फिफ्टीन बन जाता है और फिफ्टीन हमारे पास वन से लेकर नाइन के दरमियान नहीं आता, ठीक है। फिफ्टीन एक टू डिजिट नंबर है, हमें वन डिजिट नंबर चाहिए, ठीक है, इसलिए हम पॉइंट को शिफ्ट करेंगे या डेसिमल को शिफ्ट करेंगे वन के बाद, ठीक है। तो हमारा नंबर बनेगा वन पॉइंट फाइव, सही हो गया। अगर हम साइज ऑफ एटम की बात करें तो देखें डेसिमल को हम शिफ्ट कर रहे हैं राइट साइड पे, ठीक है, राइट साइड पे शिफ्ट कर रहे हैं, इसका मतलब है कि हम एक स्मॉलर वैल्यू को एक लार्जर वैल्यू में कन्वर्ट कर रहे हैं। इस कन्वर्जन के लिए डेफिनेटली हमने पढ़ा था कि स्मॉल से लार्ज क्वांटिटी में जाना हो तो हम डिवीजन करते हैं, ठीक है। अब डिवीजन करते हुए हम क्या चीज़ करेंगे, हमें कितने अल्फ़ाबेट्स, कितने नंबर्स चाहिए, कितने डिजिट्स वाला चाहिए, टेन कितने ज़ीरोज़ के साथ हो तो हमारे पास उसकी डिवीजन होगी, ठीक है। ये हम देख लेते हैं। जैसे मैंने आपको एक इंडिकेशन बताई थी कि आप सिंपली नंबर्स काउंट कर लेते हो। अगर हम नंबर्स काउंट कर लेते हैं यहाँ दरमियान में तो हमारे पास टेन डिजिट्स हैं इसमें, ठीक है। तो हमारा नंबर क्या बनेगा, नंबर बनेगा one point zero exponent minus ten metre, ठीक है। यहाँ माइनस टेन आने की रीज़न क्या है, माइनस टेन इसलिए आया है क्योंकि हम स्मॉलर वैल्यू को लार्जर वैल्यू में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है, जिसके लिए हमें डिवीजन करनी पड़ती है, इसलिए हमने ten power minus ten use किया है, राइट।
अब अगर हम प्रीफिक्सेस की बात करें, ये नंबर जो है ये साइंटिफिक नोटेशन में तो आ गया, मगर हम इसमें प्रीफिक्स नहीं लगा सकते। क्यों नहीं लगा सकते? क्योंकि प्रीफिक्स में टेन पावर माइनस टेन की कोई वैल्यू हमारे पास नहीं है, ठीक है। हमारे पास टेन पावर माइनस वन है, माइनस टू है, माइनस थ्री की है, माइनस सिक्स है, माइनस नाइन है, माइनस ट्वेल्व है, मगर माइनस टेन की नहीं है। तो हम क्या करेंगे, हम माइनस टेन को स्प्लिट कर देंगे, ठीक है। हम टेन पावर माइनस टेन को स्प्लिट कर देंगे किस में, टेन पावर माइनस वन और टेन पावर माइनस नाइन में। लॉज ऑफ एक्सपोनेंट के अकॉर्डिंग ये टेन पावर माइनस टेन ही बन जाएगा, ठीक है। अब हमने इसकी स्प्लिटिंग कर दी। टेन पावर वन माइनस वन और माइनस नाइन क्यों किया है, क्योंकि हमारे पास माइनस नाइन का प्रीफिक्स अवेलेबल है, ठीक है। अब माइनस नाइन की जगह तो प्रीफिक्स लग जाएगा। टेन पावर माइनस वन का क्या होगा, इसको हम मल्टीप्लाई कर देते हैं वन के साथ, तो one into ten power minus one, इसका मतलब है वन डिवाइडेड बाई टेन, ठीक है। टेन की पावर वन होती है वन, माइनस एट मीन्स के डिवाइड कर रहा है, वन को डिवाइड करेंगे टेन पे तो हमारे पास आएगा zero point one, zero point one exponential minus nine metre, ठीक है। माइनस नाइन हमारे पास होता है नैनो, प्रीफिक्सेस में हमने ये चीज़ पढ़ी है, ठीक है। तो हमारे पास नंबर आ जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन नैनोमीटर, सही। ये इतना छोटा जो नंबर था जिसमें हमारे पास ढेर सारे ज़ीरोज़ हमने लिखे थे, उसके बजाय अगर हम ज़ीरो पॉइंट वन नैनोमीटर लिख देंगे तो हमारे पास मिस्टेक्स के चांसेस बहुत कम हो जाएंगे, ठीक है। फिर बहुत कम चांस है कि शायद हम गलत लिख दें, ठीक हो गया। इसके अलावा हम अगली नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं, ठीक है। The sun is one five zero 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 metre. हमने पॉइंट को या डेसिमल को शिफ्ट करना है वन के बाद, ठीक है। दरमियान में डिजिट्स देख लेंगे तो हमारे पास डिजिट्स हैं अलेवन, ठीक है। अब एक और चीज़ क्या कि हम डेसिमल को शिफ्ट कर रहे हैं लेफ़्ट साइड पे, ठीक है। लेफ़्ट साइड पे शिफ्ट कर रहे हैं, अगेन साइंटिफिक नोटेशन के अकॉर्डिंग <clears throat> हमारे पास क्या होगा, हमें मल्टीप्लिकेशन करनी होगी क्योंकि हम एक लार्जर नंबर को एक स्मॉलर नंबर में कन्वर्ट कर रहे हैं, ठीक है। इतना बड़ा नंबर है, इसको हम सिंपली वन पॉइंट फाइव कर रहे हैं, तो हमें मल्टीप्लिकेशन करनी है। मल्टीप्लिकेशन किससे करनी है, टेन पावर अलेवन से, ठीक है। अगेन हमें अलेवन कैसे पता चला, क्योंकि अलेवन डिजिट्स आ रहे हैं, ठीक हो गया। तो हमारे पास आ गया one point five exponential eleven metre. Again हमारे पास टेन पावर अलेवन का कोई एक्सपोनेंट नहीं है, ठीक है। ऑल्दो ये नंबर साइंटिफिक नोटेशन में है, मगर हम प्रीफिक्स नहीं लगा सकते। तो हम क्या करेंगे, हम अलेवन को स्प्लिट कर देंगे टेन पावर टू और टेन पावर नाइन में, ठीक हो गया। One point five exponential two exponential nine metre, ठीक। तो नाइन का हमारे पास प्रीफिक्स है, टू का कोई टू का भी प्रीफिक्स है, मगर हम दोनों नहीं लगाएंगे, ठीक है। हम क्या करेंगे, हम टेन पावर टू को मल्टीप्लाई कर देंगे वन पॉइंट फाइव के साथ। टेन पावर टू यानी हंड्रेड, तो one point five into hundred gives one fifty, one fifty exponential nine metre, ठीक है। टेन पावर नाइन हमारे पास प्रीफिक्स आता है गीगा, तो नंबर हो जाएगा वन फिफ्टी गीगा मीटर, ठीक है। अगर इंटरनेशनल सिस्टम की हम बात करें, मैथमेटिक्स के अकॉर्डिंग अगर हम जाएं तो ये मिलियंस में आ सकता है, मिलियंस में, बिलियंस में, मगर हम यहाँ पे क्योंकि प्रीफिक्सेस की बात कर रहे हैं तो प्रीफिक्सेस में हमारा आता है वन फिफ्टी गीगा मीटर, राइट।
इतने ज़्यादा कंफ्यूजिंग नंबर्स के बजाय हम सिंपली प्रीफिक्सेस यूज़ कर सकते हैं और प्रीफिक्सेस हमारे मिस्टेक्स के चांसेस को भी कम कर देते हैं और हम इजीली इन नंबर्स को हैंडल भी कर सकते हैं। ठीक हो गया? Okay, moving on, doubling of prefixes is not allowed. एक स्पेसिफिक नोट है, ठीक है, कि प्रीफिक्सेस को आप डबल यूज़ नहीं कर सकते। जैसे अभी भी हमने किया कि हमने टेन पावर टू और टेन पावर नाइन के दोनों प्रीफिक्सेस को यूज़ नहीं किया, ठीक है। इसकी एक एग्जांपल देख लेते हैं। क्वेश्चन है two seven four three point eight one kilogram, ठीक है। अब हमने अगर साइंटिफिक नोटेशन में कन्वर्ट करना है तो पॉइंट शिफ्ट होगा टू के बाद, टू और सेवन के दरमियान में डेसिमल आएगा, ठीक है। लेफ्ट साइड पे मूव कर रहे हैं हम, मल्टीप्लाई होगी पावर। इसके अलावा कितनी पावर आएगी, टेन पावर थ्री आएगी क्योंकि थ्री डिजिट्स हैं। सो हमारे पास हो गया two point seven four three eight one exponential three kilogram, ठीक हो गया। अब टेन पावर थ्री हमारे पास आता है किलो, तो हम इस नंबर को two point seven four three eight one kilo kilogram लिख देते हैं, ठीक है। अभी हमने बात की doubling of prefixes is not allowed, this is the thing कि हम दो प्रीफिक्सेस यूज़ नहीं कर सकते, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, हम यहाँ पर इस तरीके से बिल्कुल भी नहीं लिख सकते, हम यहाँ पे क्वेश्चन को चेंज कर देंगे, हम टेन पावर थ्री जैसे पहले से है और किलो की जगह उसका टेन पावर थ्री लिख देंगे, ठीक है। हम किलो की वैल्यू पुट कर देंगे। अब हमारे पास दो पावर्स आ गई हैं, बेसिस सेम हो तो पावर्स ऐड हो जाती हैं, तो हमारे पास आ जाएगा two point seven four three eight one exponential six gram, ठीक है। थ्री प्लस थ्री सिक्स, तो हमारे पास आ गया टेन पावर सिक्स ग्राम। हमारे पास टेन पावर सिक्स का भी प्रीफिक्स आता है, ठीक है, तो हम, जो नंबर होता है वो two point seven four three eight one mega gram बन जाता है, ठीक हो गया। कैपिटल एम है तो ये मेगा है, स्मॉल एम होता तो ये मिली हो जाएगा, ठीक है, मगर वो टेन पावर माइनस थ्री है। Capital M indicates that it is mega. तो हमारे पास जो आ गया नंबर आ गया वो आ गया two point seven four three eight one mega gram, बजाय इसके कि हम यहाँ लिखें two point seven four three eight one kilo kilogram. दो प्रीफिक्सेस एक वक्त में यूज़ नहीं हो सकते, राइट। ओके, एक शॉर्ट सा रिव्यू करते हैं अपने टॉपिक का। हमने पढ़ा प्रीफिक्सेस के बारे में, ठीक है। प्रीफिक्सेस ऐसे वर्ड्स या ऐसे लेटर्स होते हैं जो किसी यूनिट से पहले लगाए जाते हैं और ये काम क्या करते हैं, ये बहुत छोटे या बहुत बड़ी जो क्वांटिटीज़ होती हैं उनको ईजीली एक्सप्रेस करने का काम करते हैं, ठीक है। उनकी हैंडलिंग में हमें हेल्प आउट करते हैं। जो बहुत बड़े नंबर्स होते हैं उनको हम सिंपली छोटा सा कर देते हैं, इसमें इसकी वजह से हम कन्वर्जन कर देते हैं, ठीक हो गया। इसके अलावा हमारे पास प्रीफिक्सेस अगर हमने न्यूमेरिकल्स में यूज़ करने हैं तो इसके लिए कंपलसरी है कि आपको सब के सब प्रीफिक्सेस याद हों, उनके सिंबल्स अच्छी तरीके से याद हों। So do learn that. I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा। If you have any question you can always comment down, and if you want to stay tuned don't forget to subscribe and hit the bell icon. Thanks for watching.